Hello friends and welcome back to my channel चलिए देखते हैं आज कुछ अमेजिंग से किचिन टिप्स चलिए फ्रेंद्स टिप नंबर वन देख लेते हैं तो आज मैं आपको हरे चने याने की छोले को कैसे आप जट पड छील सके इसका टिप दूँगी एक नहीं दो टिप देने वाले हूं तो हरे चने इस समय बहुत ही फ्रेश मारकेट में अवेलेबल होते हैं क्या आपके शहर में हरे चने मिलते हैं कि नहीं ज़रूर मुझे कमेंट करके बताएगा तो आज मैं आपको दो तरीके बताऊंगी तो सबसे पहला तरीका में तो देखे जिस साइड से दंडी होते हैं उसके उल्टा साइड यानि पीछी के साइड से आपको बस इसको इस तरह से तोड़ लेना है और ये जट पठ हमारे चने छिल जाते हैं तो ये तरीका सबसे साधारण तरीका है जो सभी को पता होगा पर फिर भी मैं आपसे शेर कर रही हूँ ये देखे आपको क्या करना है बेसिकली चने का पीछी का साइड होता है वहाँ आपको थोड़ा सा टियर करना है फार देना है और ये देखे छोले निकल जाते है भरे चने हम सभी को खाने भी चाहिए बहुत ही अच्छे होते हैं हमारे हल्प के लिए और इस तरह से आप इससे जटपट छील भी सकते हैं उसके धे सारी रेसिपीज भी बनती है तो छोले को आप इस तरह से पीछे से आप बस एक बाद चेयर कर ले और जटपट आपके छोले निकल के आ जाएंगे वैसे इसके कैसे बूनना है इसका भी टिप मैंने अल्री शेयर किया था जो आप लोगों को यूनीक लगा तो अगर आपने नहीं देखा कमेंट करें मैं आपको उसका लिक दे दूँगी ये देखे इस तरह से आप जटपट हरे हरे छोले फ्रेश हरे चने को छील सकते हैं ये देखे है ना बहुत ही आसान तरीका अब दूसरा तरीका आप देखते ही बोलोगे कि ये तरीका सबसे बेस्ट है वैसे ये भी सही है दूसरे तरीके में आपको क्या करना है छोले ले लेना है और एक थैली ले लेना है या तक्के का कवर या कुशिन कवर कुछ भी ले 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 कि वह तीन साइट से पैक हो ताकि हमारा जो घर है हमारा जो kichen है वो खराब ना हों इसलिए को करना है तो आपको इस अधाली में इसको भर ले प्लेस्टिक नहीं कपड़े की ठहली ही लीजेगा और आपकगा भी आपको जाना है लेसंी करना है शिकर बनाते हैं इसके स्कृकर सकाइस उसके फ़ट जाते है तो हमोग उसको फार्णने की जरुआत नहीं पड़ती आराम से फिर आप चोल सकते हैं। तो में क्या करते हूँ इस तरीके से करके बच्चे को दे देती हूं और भशे खोल के चोले निकाल लेते हैं। तो यह दिखें इस तरह से आप खर सकते हैं तो बच्छों की पाइल दो पोती चील का मुझे में दोकर नौन की ही। तो ये सबसे बेस तरीका है इस तरह से आप करिए बच् laure निकल慈 जाते हैं और भूह से उसका छिलका फट। तो ये इसका लॉजिक है उस तरह से हमारे जो छोले हैं जट पर छिल जाते देखें ऑलरी वो खुले ही रहते हैं बस आपको इसमें से चने अलग कर लेने हैं और छिल यालग कर लेना है है ना बहुत ही quick तरीका है यह तो मुझे तो यह second तरीका अगर बहुत जादा होता है तो मुझे यह तरीका पसंद है बूनना है अगर आपको तो आपको डारेक्ट छिलके के साथ ही बूनना पड़ेगा आप इस तरह से नहीं कर सकते हैं बट हाँ इसकी सबजी बना रहे हैं कोई कटलेट बना रहे हैं तो आप फिर इस तरह से छोले को छिलकर आप रिज में भी टिशू पेपर के अंदर या इस टाइप की ठहली के अंदर स्टोर करके रख सकते हैं आराम ते 10-15 दिन कुछ नहीं होता इदम फ्रेश रहते हैं यह छोले तो दोनों में से कौन से ट्रिक आपको पसन आई उसके लिए जरू कमेंट करके बताईएगा चलिए फ्रेंज अगले जिप डेफिनिटली आपको पसन आईगी और आप सभी के रिक्वेस्ट पे लेके आई हो घर पे सस्ते में कैसे आप मायोनीज बना सकते हैं आप इसे स्टोर करके भी रख सकते हैं 15-20 दिन के लिए तो इसके लिए बड़ा सा ग्लास ले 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 इस तरह से यहां मैंने आधा कप दूद लिया है दम थंडा फ्रीज से निकाला हुआ थंडा दूद लेना है आपको इसमें डाल दे नमक स्वादनुसार और थोड़ा सा अब शूगरगर दाल दे यह भी आपकी तेस्ट कर सकते हैं अब यहां मैं हैं मैंने जर्व मगडर कर रही हूं इससे रिजल्ट शुक्त बड़ टैंगरम एक डाल नल में मैंने लिन है नतम तो यहां में ल्या तक मैंद्ब है近 है जो थंड बनाना बताऊंगी तो एक कप मैंने यहां ओलिव ओल ले लिया है अच्छा ओल यूस करें इसके लिए जो सरसो का तेल अगरे तो बिल्कुल ही नहीं ऑलिव ओल अपको कैसे डालना है यह मैं बताऊंगी तो आप बड़ा चमच ले ले और तीन से चार चमच एक टाइम पे डा तब ही हमें दूसरी बार का ओल तालना है और ओल हमें थोड़ाधोरा करके ही डालना है तो मैं यह फिर से थोड़ा सा डाल रही हूं जिए तीन से चार चमच अमच अट टाइम डालिये आप और आप देखेंगी कि दूध है ना इमसिफाई हो रहा है और की साथ मिलके यह द तो यह सारे टिप्स आपको फॉलो करने होंगे थंडा दूद ही लेना है और आप अच्छा वाला लीजेगा यह टिप्स आप जरूर रियाद रखे इसे ब्लेंड कर लिया है जब आदा ओई हो जाए तब उसके बाद आपको एक चमच के करीब इसमें सफेद विनेगर यानि स अब आप बोलो कि सिर्का दालने से दूद्ध फट जाएगा ऐसा नहीं होगा फ्रेंड्स क्योंकि दूद्ध हमने थंडा लिया है अगर इन केस आपका दूद्ध फट जाए तो आप दो चमच और दूद्ध डाल के इसे सही कर सकते हैं ऐसा नहीं है कि उसका टेक्च्चर खराब हो जाएगा आप बस करते जाएए इसे ब्लेंट करते जाएए तो इस तरह से थोड़ा थोड़ा डालते हुए मैंसे करती जारी हूँ जब तक कि इस दम गाडा सा हमें मायोनीज ना मिल जाए यह देखिए और नमक और आप चिनी आपके टेस्ट के कॉर्डिंगली ड तो अगर आप चाहते हैं तो मैं उस पर भी वीडियो लेकर आँगी तो मैंने सारा ओइल डाल दिया है और यह देखिए दम गाडा सा हमारा जो मायोनीज है यह और मुस्ट बनके रेडी है देख सकते है इसकी कंसिस्टेंसी आपको तब तक इसे चलाना होगा जब तक कि अदुट looks, highlyuses पीजा में और ओडिगर चाहता है मैं तो एसे चिप्स के साथ ज्यादा खाना प्रिफर करती हूं शर्षम मेरे साव कर्कू अगर ने कर्षम है तो आपकर अनंसे कोई गस्ट आ आया है तो आप इस तरह से इंस्टेंट भी बना है तो नाचो ऐसे साथ पोफे तरीका mayonnaise बनाने का और इसे आप frizz में store करके रख सकते हैं 10 से 12 दिन के लिए कैसी लगी आपको ये tip ज़रू comment करें तो friends आज के आपको कौन से tip पसंद आई उसके लिए ज़रू comment करेंगा और आगे आप कौन से tip देखना चाहते हैं उसके लिए comment करेंगा तब तक के लिए friends like भी किजिए share भी किजिए और subscribe किजिए मिरे चैनल को till then take care bye